91 से 2015 तक उपर नीचे कई बार एक दल की सरकाराई कई बार उपक्स की सरकाराई मैं बहुत जिम्मेदारी तक जिम्मेदारी के साथ यहां बताना चाहता हूँ कि इस बिल से जो ट्रांस्पर पोस्टिंग के सेवाओं के काम के लिए जो अधिकार का वनन किया गया है यह सारे अधिकार प्रैक्टीस में यही पर वो ही चलते थे 91 से लेकर 2015 तक मदनलाल खुराना जी मुख्यमंत्री रहे फिर साहिब सिंग्वर्मा बने फिर फोड़े समय के लिए स्वर्गिय सुसमा स्वराज जी बनी फिर फोड़े सिला दिक्सित जी बनी मगर किसी से केंद्र सरकार से जगरान नहीं हुआ किसी को नहीं हुआ कुकि सब लोग विकास करना चाहते थे सब पावर लेना नहीं चाहते थे मानिवर उस वक्त कई बार कॉंग्रेस की सरकार थी और हमारी सरकार उपर रही कई बार हमारी सरकार नीचे थी उपर कॉंग्रेस की सरकार रही ट्रांसपर पोस्टिंग के लिए कभी जगरा नहीं हुआ उस वक्त यही व्यवस्ता से नेनए होते थे और किसी मुख्यमंत्री को कोई तकलिप नहीं थी मगर 2015 में एक आंदोलन के आधार पर बनी हुई सरकार है और फिर जो बताया कई सदस्यों ने कि केंद्र सरकार पावर हाथ में लेना चाहती है भया केंद्र सरकार को पावर हाथ में लेने की जरूरत नहीं है 130 करोड की जनता की कुपा से हमें पावर भारत की जनता में ही दो दिया यह अधिकार हमें भारत की जनता ने दिया और कई राज्यों में पून राज्यों में भारतिय जंटा पार्टी की पून बहुमत की सरकार चल रही है कोई पावर लेने की जरूरत नहीं है एक दील हम लाए हैं पावर केंद्र में लाने के लिए नहीं केंद्र ने दिये हुए पावर पर दिल्ली यूटी की सरकार अतिकरमन करती है इसको वैदानिक रूप से रोकन सब्सक्राइब लम्बिया चौड़े के संदर अंग्रेजी सब्सक्राइब से असत्या सथ्या नहीं हो जाता है मानेवर कि मैं सबको बताना चाहता है कि कोई भी इसका विरोध करे जा अगर सत्या है कि 91 से लेकर 2015 तक यही व्यवस्ता चलती थी इसमें हमने कोई फ़रक नहीं किया है मन्यवर मैं इसलिए बात करना चाहता हूँ कि नई व्यवस्ता आई कई सदस्यों ने कहा मैं ते तब बूलना नहीं चाहता हूँ मन्यवर कहा है इसलिए से रिपीट करता हूँ कि आरजजगता फेलन नान फेलाने का काम दिल्ली में सुरू होगा है मन्यवर सासन व्यवस्ता के एक फ्रेमवर्क में चलना पड़ता है अगर मैं मंत्री हूँ तो मेरे मंत्री इनाते अधिकार है तो दाहित्व भी है मैं किसी और के अधिकार का हनन नहीं कर सकता मन्यवर कई बार ऐसी व्यवस्ता ही मैं बात में बात करूँगा अभी चिदंबरम जी खड़े हो गए थे वो होम मिनिस्टर थे तब क्या हुआ था और उन्होंने फाइल पर क्या लिखा है वो भी है मेरे पास मैं बताओंगा मानेवर परंट हूँ मैं इतना स्पष्टता से कहना चाहता हूँ कि 91 से लेकर 2015 तक यह व्यवस्ता जसकी तस्ती जिसको बडलने के लिए 2015 में 2015 में एक परिपत्र किया गया दिल्ली सरकार द्वारा जिसको नलिफाई करने के लिए भारत सरकार ने एक परिपत्र सिवाओं के बारे में इस्यू किया उसको उच्च नयायले में चुनोती दी गई, उच्च नयायले में भारत सरकार के पक्स में फैसला आया, फिर सर्वोच नयायले की खंड़ पीट को वो डिफर कर दिया गया, दो अजार अठारा में सर्वोच नयायले की खंड़ पीट ने एक आदेश दिया, जिसका सार है कि मंत्री परिसत की अधिकारों को सर्वोच नयायले ने प्रस्तापीट किया, मानेवर, फिर वो डिविजन बेंच के अंदर, दो जज़की बेंच के अंदर गया, वहाँ सहमती नई बनी, और फिर से खंड़ पीट को रिफर कर दिया गया, और 11 मई को सर्वोच नयायले की खंड़ पीट ने सिवाओ के मामले में अपना नीने दिया, यह जो निना है मानेवर, इसमें सर्वोच नयायले ने विशाइताइ किया है, भारतिय संको केवल तीन विशाइव पर, पॉलीस पॉलीक ओडर और लेन्ड, यह तीन विशाइव पर ही कारेकारी अधिकार प्राप्ट है, सिवाओ का अधिकार दिल्ली सरकार के पास रहता है परन्तु उसी जज्जमेंट ये कहा गया हाला कि 239 ए ए को कोट करकर कि संसत को दिल्ली राजदानी क्षेत्र के सभी विशयों पर और किसी भी क्षेत्र पर कानून बनाने का अधिकार है